नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रजीत। आज हम बात करेंगे प्रयास आवासीय विद्यालय की कक्षा ग्यारहवीं सत्र 2022-23 हेतु जो परीक्षा आयोजित हुई थी 31 तारीख को, उसका जो काउंसलिंग है उसका डेट आ चुका है। इस वीडियो में हम जानेंगे क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे काउंसलिंग के लिए और किस प्रकार च्वाइस फीलिंग फॉर्म को फिल किया जाता है। ठीक है, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। और अभी तक यदि मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चों को काउंसलिंग का डेट पता चल सके। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिएगा, शानदार न्यूज़ है आपके लिए। उपरोक्त संदर्भित विषय लेख, लेख है स्वर्गीय राजीव गांधी बाल विकास भविष्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत संचालित प्रयास आवासीय विद्यालय की कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश हेतु प्राचन्य परीक्षा 31 जुलाई 2022 को हुआ है और इसकी काउंसलिंग का जो प्रपत्र है वो वेबसाइट cgtribal.in इसमें अपलोड कर दिया गया है। आप वहां से इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। और आपको निर्देशित किया जा रहा है कि अपने ज़िले के चयनित विद्यार्थियों को सूचित करें तथा अपने स्तर पर समाचार पत्रों में विज्ञापन प्रकाशित कर इसका प्रचार प्रसार करें ताकि काउंसलिंग के लिए सभी बच्चे उसमें उपलब्ध हो पाएँ। तो उसी माध्यम में हम भी आप सबके लिए बता रहे हैं और ये एक प्रकार से प्रचार प्रसार ही है। तो इसमें देखिएगा, चाहे वो एसटी हो, ओबीसी हो, जनरल हो, पीवीटीजी में आने वाले स्टूडेंट्स हो, सभी बच्चों को प्रयास आवासीय विद्यालय सड्डू रायपुर 11 बजे से 5 बजे तक अपनी उपस्थिति प्रदान करनी है। और दिन है आपका शनिवार और दिनांक है 13 अगस्त 2022। ध्यान से ध्यान रखिएगा कि 13 अगस्त 2022 को 11 बजे से 5 बजे तक काउंसलिंग होना है और सभी वर्ग के बच्चों के लिए है, वो अलग-अलग वर्ग के लिए अलग-अलग दिन नहीं है, है ना। यदि आपको कोई भी चीज़ जानना है और कुछ कंफ्यूजन है तो ये नंबर्स दिए गए हैं, इस नंबर में आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं फ्रेंड्स, या मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। फिर देखिएगा, ये आपका च्वाइस फीलिंग फॉर्म है।
इसमें भरना है आपको। तो सबसे पहले तो इसमें आपको ये भरना है कि रोल नंबर, जो भी आप एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए हैं उसका रोल नंबर होगा आपके पास, वो भरना है। फ़ोटो लगाना है, कलर फ़ोटो रहेगा। उसके बाद जाति वर्ग, अनुसूचित जाति है या पिछड़ा वर्ग है, सामान्य है या विशेष रूप से जो पिछड़े समूह हैं उनके लिए है, तो ये सब आपको भरना पड़ेगा। फिर छात्र का नाम, लिंग कि मेल है कि फीमेल है, पिता का नाम रहेगा, फिर माता जी का नाम है। उसके पश्चात जन्म, कि उनका जन्म का डेट क्या है, ये सब भरना पड़ेगा आपको। उसके बाद है स्थायी पता, ग्राम पोस्ट, विकास खंड और जिला, पिन कोड और साथ ही वर्तमान पता। कई लोगों का दोनों सेम हो जाता है, चाहे वर्तमान बोलिए स्थायी बोलिए। उसके बाद है अभिभावक छात्र छात्रा का मोबाइल नंबर, ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। और साथ ही ईमेल आईडी नंबर। फिर है पिता का व्यवसाय कि कौन सा काम करते हैं वहाँ लिखना है, कृषि है तो कृषि लिखिएगा, या कोई नौकरी पेशे में है तो वो लिख सकते हैं आप। किस विद्यालय से दसवीं कक्षा उत्तीर्ण किए हैं, अध्ययनरत हैं, उस विद्यालय का नाम, विकासखंड, जिला, ये सभी आपको लिखना है। साथ ही रक्त समूह, कई बच्चे जो हैं अभी तक उनको ये नहीं पता है कि हमारा ब्लड ग्रुप क्या है, तो ऐसे बच्चे बिल्कुल चेक करा लें। साथ ही जटिल बीमारी हो तो ज़रूर उसका विवरण करें। किस प्रयास आवासीय विद्यालय में प्रवेश लेना चाहते हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण है आपके च्वाइस फीलिंग फॉर्म में। बाकी तो नॉर्मल है, इसमें आपको दिमाग लगाकर भरना है, या तो आप मेरे पुराने वीडियोस देख सकते हैं। एक्चुअली आप बनना क्या चाहते हैं और कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहते हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा ये, ठीक है। इसमें स्पष्ट दिया है, यदि आप गणित एवं विज्ञान, सॉरी जीव विज्ञान इस फील्ड में जाना चाहते हैं तो ही आप प्रयास आवासीय विद्यालय सरगुजा को सेलेक्ट करें। यदि आप आर्ट और कॉमर्स के सेक्टर में जाना चाहते हैं तो बिलासपुर आवासीय विद्यालय को सेलेक्ट करें फर्स्ट नंबर में। यदि आप गणित एवं जीव विज्ञान में जाना चाहते हैं तो बस्तर को भी कर सकते हैं, वहीं आप दुर्ग को भी कर सकते हैं, कांकेर को भी कर सकते हैं, कोरबा को भी कर सकते हैं, जशपुर को भी कर सकते हैं। और इसमें बहुत ध्यान देना पड़ेगा आपको। यदि आपको, बहुत ध्यान से सुनिएगा बच्चे, यदि आपको, आप बालक हैं और यदि आप बायोलॉजी लेकर पढ़ना चाहते हैं, दुर्ग प्रयास आवासीय विद्यालय के मैं आपको खास तौर बता रहा हूँ, यदि आप बालक हैं और बायो लेकर पढ़ना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वहाँ च्वाइस फीलिंग फॉर्म में फर्स्ट नंबर में दुर्ग डाल सकते हैं। दूसरा, कितनी सीट है ये भी मायने रखता है, तो पहले जो मैं सीट के लिए वीडियो बनाया था वो भी आप देख लीजिएगा कितना सीट कहाँ है। अच्छा, बाय the way आप गर्ल्स हैं और गणित लेकर पढ़ना चाहते हैं, मैथ्स लेकर पढ़ना चाहते हैं, जेईई मेंस एडवांस की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप बच्चे कहाँ भरेंगे? दुर्ग में भर सकते हैं। बाकी आपका जो सरगुजा है, बिलास सरगुजा है, बस्तर है, है ना, कांकेर है और कोरबा है और जशपुर है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको। आप कोई भी सब्जेक्ट लें, साइंस में बायो लें या मैथ्स लें, बालक हो या बालिका हो, सब चलेगा, लेकिन दुर्ग के लिए स्पेशल है। और सबसे बड़ा और सबसे बेहतरीन विद्यालयों में से एक रायपुर, तो प्रयास आवासीय विद्यालय जिला रायपुर के लिए आप देखेंगे तो यदि आप बालक हैं और गणित लेकर पढ़ना चाहते हैं तो आपका सिलेक्शन होना है सड्डू में, ठीक है। इसमें नाम नहीं दिया है लेकिन मैं बता रहा हूँ कि सड्डू में आपका सिलेक्शन होगा। आप काउंसिलिंग कराने भी सड्डू ही जाएंगे, देखिएगा कैसे बेहतरीन बनाया गया है प्रयास आवासीय विद्यालय को। तो आप यदि बालक हैं और गणित लेकर पढ़ना चाहते हैं तो फर्स्ट प्रेफरेंस आप रायपुर प्रयास आवासीय विद्यालय सड्डू को देंगे। और मान लिया जाए कि आप कन्या हैं और बायो लेकर पढ़ना चाहते हैं तो फर्स्ट प्रेफरेंस आपको प्रयास कन्या आवासीय विद्यालय जिला रायपुर अर्थात गुढ़ियारी में जो विद्यालय है उनको देना है, ठीक है। अब इतना तो समझ आ ही गया होगा, या आप मेरे पुराने वीडियोस भी देख सकते हैं, उसमें भी सब ये मैं बता दिया हूँ। इसके बाद है सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हमको लगेंगे। तो सबसे पहले आपको दसवीं की अंक सूची लगेगी और स्थायी जाति प्रमाण पत्र, तीसरा रहेगा आपका निवास प्रमाण पत्र और चौथा बहुत ही महत्वपूर्ण मेडिकल सर्टिफिकेट। यदि आपको कोई बीमारी है तो उसमें विशेष रूप से उसका उल्लेख करना है, है ना। तो ये मेडिकल सर्टिफिकेट आपका बन जाएगा। कैसे बनाएंगे अब, ये भी कई बच्चे क्वेश्चन करते हैं। तो मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने में कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप जहाँ भी आपको पास पड़ेगा, कोई राजनांदगांव जा सकता है, कोई और कहीं जा सकता है, कोई रायपुर के आसपास रहता है तो वहाँ भी बना सकता है, लेकिन इसको अपने ज़िले में ही बना लेंगे, ठीक है, मेडिकल कॉलेज में। तो उसके लिए करना क्या पड़ेगा, जो अभी आपका रिज़ल्ट आया है, मेरिट सूची आई है, उसका आप पीडीएफ निकाल लेंगे और जहां आपका नाम है उसमें ऐसे हाईलाइट कर देंगे और हाईलाइट करने के बाद उसको आप ले जाएंगे मेडिकल बोर्ड, वहां जाके आप उसको सर्टिफिकेट बनवा लेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ आप आधार कार्ड ले जाना नहीं भूलेंगे। आधार कार्ड आज बहुत ज़रूरी हो चुकी है हर चीज़ों में, तो आधार कार्ड भी आपको ले जाना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद है हस्ताक्षर अभिभावक, अर्थात अपने पेरेंट्स का साइन इसमें आप कराएंगे। साथ ही छात्र का भी हस्ताक्षर है साइड में, तो वहाँ अपना साइन करेंगे। फिर है आपका घोषणा पत्र, तो ये विद्यार्थी के लिए है, तो यहाँ मैं करके अपना नाम लिखेंगे, पिता का भी नाम लिखेंगे और साइन करेंगे, है ना। दूसरा पत्र या पालक के, सॉरी पिता या पालक के लिए है ये घोषणा पत्र, तो इसको भी आप फिल कर लेंगे, कहीं कोई दिक्कत है नहीं इसमें, और उनका साइन भी रह गया। तो इस प्रकार ये आपका च्वाइस फीलिंग फॉर्म पूर्ण हो जाता है। इतना ही आपको फिल करना है इसमें, ठीक है, ये ध्यान देंगे। और कोई भी यदि प्रॉब्लम हो तो ज़रूर मुझे कांटेक्ट करें, है ना, मुझे कमेंट्स करके बताएं कि क्या प्रॉब्लम हो रही है आपको, ठीक है। बाकी ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए है, आपके पास ज़्यादा समय नहीं है सर्टिफिकेट वगैरह बनाने के लिए, तो ध्यान देंगे, ठीक है friends. Thank you so much.